DIY Face Mask for Glowing Skin ये है हमारी आज की Natural Home Remedy जुरूरी नहीं कि हर बर फेशिल करवा कर ही फेश पर glow लाया जाए Natural Home Remedy यूज करके भी फेश पर glow लाया जा सकता है इस फेश मास्क से फेश पर इंस्टेंट ब्राइट ग्लो आता है और ये Tan Removal के साथ सकीन रिजूविनेट भी करता है इसी के साथ Monika's DIY में आप सबका स्वागत है अगर आपने अभी तक Monika's DIY को सबस्क्राइब नहीं किया तो सबस्क्राइब कर लीजिए चोकलेट फेश मास्क बनाने के लिए हमें अन्स्टेंट कोको पाउडर चाहिए जोकर्ट, कर्ड यानि देही एक बनाना यानि केला अब सबसे पहले हम बनाना को पील करेंगे और फिर किसी चमच, फोक या फिर किसी मैशर से हम इसे मैश कर लेंगे इस चोकलेट फेश मास्क में जो भी इंगरीडियन्ट हम जूज करेंगे वे सारे ही हमारी स्कीन के लिए बहुत अच्छे है देहीं भी हमारी स्कीन के लिए अच्छा है बनाना भी हमारी स्कीन के लिए अच्छा है और कोको पौवडर तो एक बहुत ही अच्छा एंटी ओक्सिडेंट है बनाना को मैंने अच्छा से मैश कर लिया है अब हम अन्सीटन कोको पौवडर लेंगे तो मैंने 1.5 टी स्पून कोको पौवडर लिया है यह आपको मार्किट में इसली मिल जाएगा और केला और दही तो हमेशा घर में होता ही है तो एक चंगमच मैंने दही का डाला है और हम इसमें बनाना डालेंगे और इनको अच्छे से मिक्स करेंगे अगर आपको यह पैक थोड़ा सा थीक लगे तो आप इसमें थोड़ा सा दही आड़ कर सकते हैं या फिर थोड़ा सा मैश किया हुआ बनाना पर एड़ कर सकते हैं मैं इसमें थोड़ा सा मैश किया हुआ बनाना एड़ करूँगी और इसको फिर से अच्छे से मिक्स करूँगी ये पैक लगाने से आपको इंस्टेंट ग्लो मिलेगा आपको मेंगे मेंगे मार्किट के प्रड़क्ट्स यूज़ करने की जरूरत नहीं पड़ेगी तो अभी मैं आपको ये चोकलेट फेस मास्क अपने फेस पर अपलाई करके दिखाऊंगी ताकि आपको इसके रिजल्ट्स पता चल सके कोई भी क्लिंजर फेस वाश या फिर कोई भी स्क्रब लेकर फेस को क्लीन करेंगे तो मैंने यहाँ पर क्लिंजर लिया है और अभी मैं उससे अपने फेस को क्लीन करूंगी ताकि अगर कोई डस्ट बगरा है तो वो निकल जाए या पी कोई क्रीम लगी है तो वो भी हम निकाल देंगे कोई भी पैक लगाने से पेले फेस को क्लीन करना चाहिए तब ही अच्छे रिजल्ट्स मिलते हैं फेस को मैंने वाश कर लिया है तोवल से पैट ट्रई करूंगी और अभी मैं पैक लगाऊंगी पैक लगाने के लिए कोई भी ब्रश अगर आपके पास है तो आप ले सकते हैं वरना आप हाथ से भी इसे लगा सकते हैं तो मैं नेक्स स्टार्ट करूंगी आइस को छोड़कर हम पूरे फेस पर और नेक पर पैक लगाएंगी देखने में ये पैक शायद आपको अच्छा नहीं लग रहा होगा लेकिं ये स्किन के लिए बहुत ही अच्छा पैक है पूरे फेस को मैंने पैक से अच्छा से कवर कर दिया है और अब इस पैक को मैं पंदा मिनट के लिए ऐसे ही लगा रहने दूंगी पैक को लगे हुए पंदा मिनट हो चुके हैं अब मैं फेस को साफ करूंगी तो मैंने इसके लिए एक स्पॉंज लिया है स्पॉंज को गिला करके मैं सारा पैक उतार दूंगी मैंने फेस को अच्छे से वाश भी कर लिया है जब भी हमें किसी पार्टी में जाना होता है तो हम फेस्चेल करवाते हैं अगर आप भी इंस्टेंट ग्लोच आते हैं तो आप भी स्पैक को एक बार ट्राई करें आपको फेस्चेल की भी जरूरत नहीं पड़ेगी फरक आप खुद देख सकते हैं बीना फेस्चेल करवाए सिरफ चॉकलेट फेस्च मास्क लगाने से हम चेहरे पर ग्लोल आ सकते हैं यह चॉकलेट फेस्च मास्क आपको कैसा लगा कमेंट बोक्स में जरूर बताएं और अगर यह वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो इसे लाइक करें शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें ताच कि कलेगा हिए वीडियो टॉकले इस भlichen मैं से जरूर स्ब्सक्राइब करें जरूर एक जरूर ग्यादी expense जिए कि मुपलियो आपको खेए भाशियो Started च्ब्क रहशे हो रियो क्यान की को सिङए जरूर्या万ुआ करते हैं